तो वो इन्सानियत की बुनियादों पर किया का जिए एक पाकिस्तानी स्टूड़न्ट होते हुए इंडियन गवर्मेंट से वो रास्क यह हुई आप इस बारे में क्या कहेंगे मेरा ख्याल है कि हमारी कौर्डमेंट को चाहिए कि जैसे उन्होंने रेस्कू किया ये भी जाया और उनको रेस्कू करें बलके दोस्तों इंडियन एंबसे ने जो पाकिस्तानी लड़की आश्मा शेपिक को जो यूक्रेन में फसी ती उसको निकालने के लिए मदद की और मदद करने के बाद उस लड़की ने प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी को एक वीडियो के जरिये बहुती धन्यवाद कहा इस बात प अगर इंडिया की तरफ से रेस्क्यू किया गया तो वो इंसानियत की बनियादों पर किया गया होगा जब इस तरह के मामलात होते हैं इस तरह की हंगामे सुर्टेहाल होती है तो वहां पे सरहद या दुश्मनिया नहीं देखी जाती है यह अगर इंडिया ने किया है तो इ यह हमें जरूरत नहीं है लेकिन हमने यह भी कहा था कि आपको अगर मास्क चाहिए आपको अगर सैनिटाइजर चाहिए कुछ भी चाहिए तो हम आपको विजवा सकते हैं तो कहने का मक्सद लोग जो है ना इंडिया को क्या मदद करोगे जो तुम लोग जो है ना आपने देश को कोरोना काल में बेजाथा और आप लोग जो है ना चाहिए ना के वैक्सिन यूज कि आ और बोल रहे हो कि आप लोग भी जो है ना इंडिया को मदद करते होगे ये है कि ये चीजें जो होती रहती है संगामी सुर्थेहाल में पाकिस्तान में वैसे भी सियासी सुर्थेहाल कुछ इससरा की है कि गौर्वर्मेंट सबसे पहले सियासी सुर्थेहाल से निमट ले उसके बाद बच्चों को भी निकाल लेगी और खेर कुछ इससरा के अलिमेंटस इससे पहले होते रहे जब आपको याद होगा कॉविट के अंदर चाइना में पाकिसानी स्टूडन्ट फसे हो वेते तो तब भी छोट सी प्रॉब्लम थी निकालने में मसले मसायल रहे लेकिन ये चीज़े होती रहती हैं इंडिया के पास जो है वो रिसॉर्स बी ज़्यादा है वो ज्यादा कापैसिटी के अंदर लोगों को रेस्क्यो कर सकते हैं ये मानना चाहिए हमें पाकिसान से ज्यादा कर सकते हैं तो अगर उन्होंने किया है तो ये उनका अच्छा कدم है दखें ये ज़रूरी नहीं है, आज उन्हों नहीं किया है काल को पाकिस्तान जब होता है, गी मामला ना तो अन्डिया के बहुत साहँ काल वन्हिमे साम, पर겠ा के पहले हो जब काल… तो ये आजी बड़ राता है कि मैंस hasnी क вн defend बने हो इसके बंदर अपने आप से compare करें मैंने अपसे पहले का के active ज्यादा हमसे है या है या competitively हमसे ज्यादा काम कर रही है नहीं कर रही हैं इसके भाए कुछ भी कहना कबल अज वक mapped होगा मसला यह मैंने आपको बता है कि उनके पस्कापैसिटी ज्यादा है और कई मर्थभा यह होता है देखें आपने अपने हिशाब को लेके अपने आपको देखके चलना होता है आपने अपने रिसॉर्सिस को देखके चलना होता है आपने देखना होता है आप एक टाइम के अंदर कितने स्टूडंट्स को ला सकते हैं इसा नहीं होता होता कुछ चीजे होती है कई जोगों पर हाँ खारजी महाज़ पर थोड़ा से ज्यादा स्ट्रॉंग होंगे इंडिया के लोग जो है वो इंडियन गौर्वर्मेंट जो है यूक्रेयन जो है एक चीज समझने की बात है हम इस ताइम इसराइल अपना किसी हद लेका ञें जो किछ फार्वर्मेंट तो जो इंडिया ने जो है ने को सपोर्ट किया था और इंडिया जो है ना रसिया को ही सपोर्ट करते रहेगा तो सहूलियात उसको सफार्थी महाज़ पे मिलेंगी ना जो बेनिफिट्स उसको मिलेंगे जो मतलब जिस तरह का रिस्पॉंस उनको मिलेगा आप बाइस हो गए ना हम आपके साथ हैं हमारे बंदे निकल ने दे तो जब आप बाइस हो जाएंगे तो उसके बाद जिनको रैस्कju किया है इंडियन अंबसीדियन गवच्वनने ठीक है असपय न नरिंद्र मुदी का शुकरिया भी अदा किया है एक पाकिस्तानी स्टूडेंट होते वे इंड्रिल गवर्णने से वो रैस्क कालने के बाद और उनका फर्पूर साथ दें और रश्या के भी साथ दें क्योंकि योकरीन में ठीक है हमला तो हुआ है लेकिन इन्हों ने कई है आप देखा हुआ इससे पहले कई है इंडियन अमबैसी रैस्क्यू कर रही है क्या इंडियन इंडियन गर्मन्न जो है वह material साथ है गिया की है अपने को को रॉत दूर तो इनकी नेशर में नहीं है इनको परवार नहीं होती, कोई भी हमारी गॉर्मेंट हो, इनको इससे कोई परवार नहीं है कि हमारे लोग कहा है, क्या मसला मसाइल है, इनको क्या मसला नहीं है, अच्छा उन्हों ने अपने लोगों को तो रेस्क्यू किया है, पॉल लेंड में विजा फ्री अपने पाकस्तानी स्टूटंस की तो जिस वक्ट पॉल एंड में इंडियन फ्री एंटर ते पाकिस्तानी सुडूड होगा था था ताकि एक्सवर्यट हो जीजहिए वहाँ से उन पर इंपक्ट कर रहा है इंडिया, जो है, इंडिया की बात मान रहे हैं, क्या रिजन है? अच्छा देखें, टेकनोलोजी के अंदर वो बहुत आगे हैं, ये मानने की बात है, पाकिसान से आगे हैं, एकॉनमी उनकी बहतर है, ये भी मानने की बात है, लेकिन आप ये कह रहे हैं, कि इन बुनियादों के उपर उनको फेवर मिल रही है तो नहीं, ये बिल्कुल भी न आपने दूसरे कंट्री को देना है, आपके स्टुडेन्स वहां पर जाते हैं, उनके आपके पास आते रहते हैं, ये जो पाकिसानी स्टुडेंट्स से जंडा पकड़ा होता है, इंडियन गर्मेंट का, तो, देखें, कई मर्थ ऐसा होता है, कि जल्दबादी में, पाकिसा और जिए तरह पर से होते रहते हैं आप किस तरह से कह सकते हैं देखे जब युकरेयन पर बंबारी हो रही थी तो उनोंने एक फूरन देखना था गी पाकीस्ताइजा इंदियन सुडेंट्स हैं और बैसी बात जब पाकिसनी तरह से कोई इनिशिल स्टेप नहीं लिया गया तो मजबूरन जो है इस तरीके से हमें जो है जब आपके स्टूडेंट्स माँ फसें आपको इनिशिल स्टेप लेने की जरुवत है आपको लगता है कि आपको सुस्ट पने का इजहार करना चाहिए पहले भी कहा के देखें हर कंट्री के दूसरी कंट्री के साथ कुछ तालुकात होते हैं मामलात होते हैं हर एक कंट्री दूसरे कंट्री को उस तरह से ट्रीट नहीं करता अब यूकरेन इंडिया को जिस तरह से ट्रीट कर रहे है पाकिसान को उस तरह से ट्रीट नहीं करेगा कुल नहीं लगता कि लोगों को जब तक हम मुतहिद नहीं करेंगे जोड़ेंगे नहीं तब तक हमारा मुलक तरक्की नहीं कर सकता। तो वैसे यह आपके बड़े अची बात हैं हमें स्पोर्ट करना चाहिए इसका क्या मतलब है कि वो लोग अपनी नेशन के साथ अपने लोगों के साथ संसेर हैं इसलिए वो लोग आगे जा रहे हैं शायद उनका महौल भी है और संसेर हैं कुछ इस अपस में वो कम संसेर हैं लेकर खुद आपस में वो संसेर हैं इंडिया जो है उसका काफी मुलकों के ओपर इंपक्ट है ठीक है जस तरीके से पोल लेंड में उनके स्टूडन्स जो है वो विजा फ्री एंडर हैं क्या रिजन आपको लगते हैं क्या वोग टेक्नोलोजी में आगे हैं क्या एजूकि आपको क्या लगता है कि इंडिया की गमें अच्छा काम कर रही हैं आपको क्या लगता है कि इंडिया की गमें अच्छा काम कर रही हैं इंडिया की गमें आपको क्या लगता है कि इंडिया की गमें अच्छा काम कर रही हैं अच्छा सर उन्होंने आपको पता कि रूस और उक्रेन में जो भी मामला चल रहे थे कहा ये भी जा रहा है कि वर्ल्ड वार्ट फ्री भी हो सकती है इसी दुरान जो है इंडियन गवर्मेंट ने पहला इनिशिल स्टेप लिया था और अपने स्टूरेंट्स को विजा फ्री लेंड में एंटर कर वाया था उनको रेस्क्यू कर वाया था ठीक है जबके पाकिस्तानी स्टूनेंट्स उसी वक्त उक्रेन में फसे वे थे आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी गवर्मेंट और इंडियन गवर्मेंट का आप किस तरीके से दिफ्रेंस करेंगे सर मुझा ही बता है कि जिस तरीका से वो अपने स्टूडंट्स को रेस्क्यू करे रहे हैं निर से निकलने की कोशिश की थी जिस तरीके से इंडिया आगे बढ़ राहा है हर चीज में ओश जे रहा है तो आप इसके पीछे की क्या पटी को ने morphics काँ कव भіत पाकिस्तानी लोग निकालते ही रहते तो दोस्तों इस वीडियो यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बता दीजे और मैं मिलता हूं आगले वीडियो में जब तक के लिए जय हिन और जय भारत